वो लड़की के जो अनमैरिड है वो और शादी नहीं करती, वो बाजारी है, वो बाजारू औरत है।
तो आप अगर एवरेज देखेंगे लड़कियों की तादाद ज़्यादा है जिनको शादी के लिए मर्द नहीं मिलेंगे, वो शादी करने के लिए मर्द नहीं मिलेंगे, तो क्या ऑप्शन है उनके लिए? दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि वो ऐसे मर्द से शादी करे जिसकी बीवी ऑलरेडी है, या वो बाजार या औरत बन जाए। मैं इंग्लिश में बोलता हूं Public Property.
Can you imagine, Pakistan के अंदर इतनी बड़ी गैदरिंग में एक बंदा खड़े होके जहां पर इतनी खवातीन है उनको कह रहा है कि अगर तुम अनमैरिड हो तो तुम बाजारू हो।
ये तो तुम्हारे यहाँ चार पांच छह दिन रहा, सात दिन, हफ्ता भर रहा, तब तुम लोग इतना परेशान हो गए। यहाँ पे समझ लो इंडिया में क्या कलेश करके गया होगा, यहाँ पे तो पैदा हुआ है यहाँ पे।
112 years old guy got married to this 13-year-old girl.
You can marry a woman the moment she gets matured. If she reaches puberty, you can marry. That is Islam.
जिस थाली में खाया उसी में छेद करना Zakir Naik की पुरानी आदत है, लिहाजा उसने पाकिस्तान की भी पोल खोल कर रख दी। वजह साफ है, कंगाल पाकिस्तान छूट नहीं दे पा रहा है और गैरत पर पल रहा Zakir Naik ये पैसे भर भी नहीं पा रहा और इसीलिए वो बोल रहा है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा।
जो अब तुम्हें याद आ रही है ना इंडिया की, आ, Modi is wrong but India is not and the love I receive there is different. तुम इस चक्कर में मत रहना, तुम गलती से इंडिया आ गए बेटा। मैं बता रहा हूं यहां पे मामला बिल्कुल तुम्हें लेकर अलग है। Zakir Naik तुम्हें वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल कर देंगे एक सेकंड के अंदर।
और उसके बाद कराची यूनिवर्सिटी ये फैसला करती है कि डॉक्टर Zakir Naik को एजाजी डिग्री दी जाएगी। वाह भाई वाह, मैं कहती हूँ भाई सलूट। Zakir Naik ने एक और, वो वैसे तो कहते हैं कि चवली मार दी है, लेकिन हम वो नहीं बोलेंगे उनके लिए, लेकिन जो उन्होंने कहा है ना वो चवली से कहीं बहुत आगे की चीज है। सर मैं इसको इस तरीके से कंडेम करूंगी, एक बच्ची ने उनसे और सवाल कर दिया है और इस सवाल में उस बच्ची ने खड़ी थी ना, इसके ऊपर भी झड़क दिया डॉक्टर Zakir Naik ने उस लड़की को। उसका पहला सवाल ये था, ये बताइए कि इस्लाम में मर्द को जो है वो एक शादी पे क्यों नहीं रोका गया। फिर उसके बाद जो उन्होंने जवाब दिया ना, उसके अंदर उन्होंने कहा है वो लड़की के जो अनमैरिड है वो और शादी नहीं करती, वो बाजारी है, वो बाजारू औरत है, Public Property का नाम दे दिया। Can you imagine, Pakistan के अंदर इतनी बड़ी गैदरिंग में एक बंदा खड़े होके जहां पर इतनी खवातीन है उनको कह रहा है कि अगर तुम अनमैरिड हो तो तुम बाजारू हो। आपको यकीन नहीं आ रहा ये देखिए।
I'm a student of matric and my name is Hamna Habib. Men को इस्लाम में वन मैरिज का राइट क्यों नहीं अलाउ और वुमेन को इंफीरियर क्यों कहा गया है? जिस जिस तरह गवाही में एक मर्द के बराबर दो औरतें हैं तो ऐसा क्यों?
बहन ने सवाल पूछा कि इस्लाम मज़हब में मर्द को एक से ज़्यादा शादी करने की इजाज़त क्यों है? लड़कियां में ज़्यादा कुव्वत है जर्म्स और डिजीजेस का मुकाबला करना बनिस्बत लड़कों में। इसीलिए आप देखेंगे कि बचपन के एज में लड़कों की ज़्यादा मौत होती है बनिस्बत लड़कियों के। तो आप अगर एवरेज देखेंगे लड़कियों की तादाद ज़्यादा है। तो आज की तारीख में आप अगर देखेंगे मिसाल के तौर पे यूएसए में, सिर्फ यूएसए में बयालीस लाख से ज़्यादा औरतें हैं, और अगर यूएसए में हर मर्द ने एक औरत से शादी की फिर भी बयालीस लाख औरतें होंगी जिनको शादी के लिए मर्द नहीं मिलेंगे। तो क्या ऑप्शन है उनके लिए? दो ऑप्शन है। चाहे पहला ऑप्शन है कि वो ऐसे मर्द से शादी करे जिसकी बीवी ऑलरेडी है, या वो बाजारी औरत बन जाए। मैं इंग्लिश में बोलता हूँ Public Property, लोग एतराज़ लेते, मैं कहता हूँ इससे अच्छा लफ्ज़ मेरे पास है नहीं। तो आप कोई भी एक अच्छी खातून को पूछेंगे और दो ऑप्शन आपके पास है, ऐसे मर्द से शादी करो जो <clears throat> जिसकी शादी हो चुकी है, या आप बाजारी औरत बनो। कोई भी अच्छी औरत ये कहेंगी कि मुझे पहला ऑप्शन प्रेफर्ड है। और कई वजह है इस्लाम में कि क्यों मर्द को एक से ज़्यादा बीवी की इजाज़त दी गई। हो सकता है कि आपके बीवी में ऐसी कोई बीमारी है जो शोहर को वो सेटिस्फाई नहीं कर सकी, तो क्या करेंगे? तलाक दे के नहीं शादी करना, पहली बीवी को रखो और दूसरी बीवी से शादी करो।
अब आप मुझे ये बताइए कि एक डॉक्टर Zakir Naik ने ये कहा है कि जितनी भी अनमैरिड लड़कियां हैं ना और जो शादी नहीं कर रही हैं, जिनकी शादी नहीं होती, तो वो बाजारू बन जाती हैं, क्योंकि वो किसी वजह से शादी नहीं करती, उन्होंने नहीं की, उनकी अपनी मर्जी। तो Zakir Naik वही कह रहे हैं कि तुम्हारा जिस्म तुम्हारी मर्जी नहीं और तुम्हारी जिंदगी तुम्हारी मर्जी नहीं, तुम्हें शादी करनी पड़ेगी, और अगर तुम शादी नहीं करोगी तो हम तुम्हें बिकाऊ माल कहेंगे, हम तुम्हें बाजारू औरत कहेंगे, या हम तुम्हें Public Property मैंने नाम रख दिया, तुम्हें ये कहेंगे। ये इतनी बड़ी गैदरिंग में बका जा रहा है और लोग चुप करके सुन, बैठ के सुन रहे हैं। और उसके बाद कराची यूनिवर्सिटी ये फैसला करती है कि डॉक्टर Zakir Naik को एजाजी डिग्री दी जाएगी। क्या बात है। अब इसके ऊपर जो है जो फिर चला है, फिर जो ट्रोल हुई है डॉक्टर Zakir Naik कहा कि आपने ये गलत कहा, आप जो ऑप्शन बता रहे हैं तो खातून जो है अगर उसको किसी ऐसे बंदे से या आदमी से शादी करनी पड़ेगी मजबूरन। उनका जवाब देखें, आप लॉजिक देखें, क्योंकि दुनिया में अमेरिका की उन्होंने मिसाल ये दी कि बयालीस लाख, 42 लाख विमेन ज्यादा हैं मर्दों से, तो क्या होगा अब वो अगर एक मर्द एक ही शादी करेगा तो वो तो फिर, अ, वो रह जाएंगी। भाई यहाँ पे तो ये सवाल ही नहीं है।
यहाँ पे तो ये भी जरूरी नहीं है कि लड़की लड़की से शादी करे, ये छोड़ दें आप, ये आपके मसाइल हैं, ये यहाँ के मसाइल नहीं है। बहुत सारी खवातीन देखें ऐसी भी होती हैं जो मजबूरी में जिनकी शादियां नहीं होती, जो करना नहीं चाहती, वो इंडिपेंडेंट होती हैं, कमा के अपने घर वालों को पाल रही होती हैं, चलाती हैं, अपने बहन भाइयों को बड़ा करती हैं, पढ़ाती हैं, ऐसी खवातीन भी हैं। और फिर उनकी एज निकल जाती है, वो कहती है नहीं करनी, तो वो क्या बाजारू हो गई? आपने उस, उस बंदी को Public Property कह दिया जिसने अपने घर के लिए अपनी जिंदगी लगा दी।
तुम गलती से इंडिया आ गए बेटा, मैं बता रहा हूं यहां पे मामला बिल्कुल तुम्हें लेकर अलग है। Zakir Naik तुम्हें वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल कर देंगे एक सेकंड के अंदर। मैं ऑन अ सीरियस नोट में बता रहा हूं, I am not joking, ठीक है। तुम वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल हो जाओगे फट से। तुम तो मत आना इंडिया, तुम जहां पे सेफ हो तुम बाहर ही रहो। अब इसने बोला अनमैरिड वुमेन को बोला है कि ये there is no way an unmarried woman can be respected, so there are two options. First option is to get married to a man who is already has a wife, यानी कि आप दूसरी तीसरी या चौथी बीवी बन जाएं। दूसरी चीज है कि वरना आप बाजारी औरत बन जाएंगी, Public Property बन जाएंगी। लोग ताली पीट रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान में यार, पाकिस्तान में तो ये माइंडसेट है ना यार, पहली दूसरी तीसरी चौथी पांच, पता नहीं कितनी कितनी है वहां पे। ये देखो कह रहा है any respectable woman will opt for first option, यानी कि अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आप एक शादीशुदा मर्द से शादी कर लें, और अगर आप वो भी नहीं कर सकती तो फिर आप बाजारू औरत हैं। ये डॉक्टर Zakir Naik का कहना है। अच्छा, एक और वीडियो वायरल हुआ है जिसमें कि डॉक्टर Zakir Naik को एक पठान लड़की बोल रही है कि यार हमारे यहां ना लोग इस्लाम को बड़ा मानते हैं, बड़े कट्टर मुसलमान हैं हमारे इलाके में। ये खैबर पख्तूनख्वा की लड़की तो कह रही है कि हमारे इलाके में बड़े लोग नमाजी हैं और ये सब हैं, लेकिन वहां पे पीडोफीलिया यानी कि बच्चाबाजी वहां पे बड़ी कॉमन है, एडल्ट्री बड़ी कॉमन है, ड्रग एडिक्शन बड़ी कॉमन है। तो ये कह रहे हैं कि ये मुस्लिम स्कॉलर्स जो हैं इस चीज को एड्रेस क्यों नहीं करते, जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं इस चीज पे ध्यान क्यों नहीं देते कि लोग इस्लाम का नाम ले रहे हैं लेकिन सारे गलत चीजें कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं जो इस्लामी कानून कहता है कि करो, लेकिन फिर बच्चों के साथ गलत हरकतें, you know sex offences against children, पांच छह सात आठ साल के बच्चों के साथ, और ये सारे के सारे वहां पे ये सब हो रहा है, वहां पे एडल्ट्री हो रही है, वहां पे और गलत चीजें हो रही हैं। ये मुस्लिम उलेमा इसके बारे में बात क्यों नहीं करते? अब Zakir Naik ने उसका जवाब ही नहीं दिया। ये ये आदमी ऐसे ही करता है, गैसलाइट कर देता है लोगों को, ठीक है। तुम इससे सवाल पूछोगे तुम्हें ही फंसा देगा और कट लेगा, क्योंकि इसके बाद जवाब ही नहीं है। ये कह रहा है कि यहां पे no mention of paedophilia in Quran और एनी इस्लामिक स्क्रिप्चर, और फिर उस पर तोहमत लगाई कि तुम इस्लाम को बदनाम कर रही हो। यार इसका क्या मतलब है कि पीडोफीलिया का कोई कुरान में मेंशन है कि नहीं है? ये क्या लॉजिक है?
भाई people don't जज you based on what is written in the Quran, people जज you on your action. जो आप काम करेंगे, जो आप कर्म करेंगे, लोग उस पे ना, उस पे देख के आप पे उंगली उठाएंगे कि भाई तुमने अच्छा काम करा, बुरा काम करा है। आप दस बुरे काम करो और जब आपसे कोई बोले तुमने बुरा काम क्यों करा, तुम कह रहे हो अच्छा ऐसा कैसे हो सकता है, मैं तो मुसलमान हूं, कुरान में तो ऐसा लिखा ही नहीं। लिखा हो ना लिखा हो, that's a separate matter. वो लड़की तो ये पूछ रही है कि भाई हमारे माशरे में ये सब होता है और इसके बारे में क्यों नहीं आवाज उठाते, तो उसी को a Muslim can never commit sexual abuse against children, think ten times before making such accusation. ये देखो कर दिया उसने, खेल खत्म। Zakir Naik says save income via YouTube, income via YouTube is haram. ये कह रहा है कि औरतें आती हैं छोटे छोटे कपड़े पहन के यूट्यूब में, तो यूट्यूब से जो इनकम कमा रहा है वो हराम है। आधे पाकिस्तानी तो यूट्यूब से इनकम कमा रहे हैं क्योंकि वहां पे और नौकरियां हैं नहीं, फ्रीलांसिंग ही चल रही है पाकिस्तान में भाई। तो ये कह रहा है कि यूट्यूब से इनकम हराम है। अब देखो पाकिस्तानी इतने खुश थे, इतने खुश थे, बावले हो रखे थे, Zakir Naik नहीं आ गया, इनको लगता जिन्ना दोबारा जिंदा हो गया। हाथ चूम रहा है, पैर चूम रहा है, माथा चूम रहा है, आगे पीछे चूम चूम, बिल्कुल अरे Zakir Naik Zakir. अब इन लोगों को लग रहा है कि यार ये तो पंगा फंस गया यार, ये तो आदमी रिग्रेसिव है। और मैंने देखा पाकिस्तानी यूट्यूबर्स कह रहे हैं रिग्रेसिव है, कि he such a regressive man. अगर पाकिस्तानी रिग्रेसिव कह रहा है तो इसका मतलब ये तो तालिबान का बाप है। तो मैं पाकिस्तानियों से कह रहा हूं कि यार देखो सुनो, जब भी तुम किसी को बुलाते हो ना अपने मुल्क में, सोच समझ के, एक तो तुम्हारे अव्वल मुल्क में कोई आना नहीं चाहता। इसने क्या करा, तुमने बुलाया, तुम्हें ही गाली दी, और जिस मुल्क ने इसको, जो मुल्क इसको ढूंढ रहा है इसको सजा देने के लिए, ठीक है, जो मुल्क, यानी मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, जो मुल्क इसको सजा देने के लिए ढूंढ रहा है कि इसको वापस भेजो, उसको उल्टा लटकाते हैं, उस मुल्क की तारीफ कर रहा है और तुम्हारी बेइज्जती कर रहा है, क्योंकि उसको पता है कि जब तक पाकिस्तानियों की बेइज्जती नहीं करोगे उनको स्वाद नहीं आएगा, उनको जायका नहीं आता जबान पे। वो कहते हैं यार साड़ी बेइज्जती नहीं हुई। तो भाई ये आपने Zakir Naik को बुलाया, Zakir Naik ने दिखा दिया Zakir Naik क्या चीज है। ये तो तुम्हारे यहां चार पांच छह दिन रहा, सात दिन, हफ्ता भर रहा, तब तुम लोग इतना परेशान हो गए। यहां पे समझ लो इंडिया में क्या कलेश करके गया होगा, यहां पे तो पैदा हुआ है, यहां पे कितना जहर फैलाया होगा। Zakir Naik खुद पैंट शर्ट पहनता है, इसका बस चले ना, मैं बता रहा हूं, पाकिस्तान के आईन को यह बोले कि सिर्फ शरिया से चलेगा पूरा पाकिस्तान, हाथ पैर काटो, ये उस टाइप का आदमी है। ये नहीं चाहता लड़कियां पढ़ें, ये तालिबान का भी तालिबान है, ये ये वन अप है, ठीक है। और Zakir Naik जो तुम्हें अभी याद आ रही है ना इंडिया की, कि हमें इंडिया की बड़ी, इंडिया में कोई नॉन मुस्लिम मेरा लगेज उठाता, जैसे मैंने बोला, वो ताबूत उठाएगा तुम्हारा या उठवाएगा, जो भी whatever is the case. तुम इस चक्कर में मत पड़ना बेटा, देख मत लेना, यहां पे निपटारा हो जाएगा तुम्हारा।
कह लीजिए कि जो उन्होंने बातें की कि जी अनमैरिड फीमेल्स को लेकर, उसके ऊपर भी उनकी अच्छी खासी छितरौल पाकिस्तान की पब्लिक कर रही है। उसके अलावा भी वो जो कुछ बातें करते रहे हैं अभी तक, वो उन्होंने ये भी कहा है कि यूट्यूब की कमाई हराम है। यूट्यूब की कमाई हराम कहाँ से हो गई, ये बात भी खैर Zakir Naik को ले डूबी है पाकिस्तान में। और उनको, उनके लिए जी Zakir Naik का कहना ये है कि जी यूट्यूब की कमाई हराम है। अच्छा वो क्यों? वो इसलिए कि जी बीच में कमर्शियल आ जाते हैं तो उसमें लड़की दिखाई देती है, लड़की दिखाई देती है जी लड़की ने कुछ भी पहना होता है। तो भाई आप मत देखा करें, आप जैसे मौलवियों को तो वैसे भी मैं कहती हूँ कि इनको तो ना मोबाइल यूज करना चाहिए, बल्कि मेरा तो ख्याल है पाकिस्तान से वापस जाते हुए भी इनको किसी खच्चर, गधे, ऊंट या घोड़े में भेज देना चाहिए। इसलिए कि अगर ये किसी फ्लाइट में जाएंगे तो वो भी काफिरों की बनाई हुई होगी और वो भी यकीनन हराम।